सुप्रिम कोट ने केंदर के अद्धादेश का मामला पांच जजों की संविधान पीट को सोपा सीजी आई ने की एहम टिपड़ी आम आद्मी पार्टी सरकार कर रही इसका विरोध नमस्कार दोस्तों मैरत नमसिंग और आप सभी का ट्रिकर न्यूज में सौगत है दिल्ली के अधिकारियों पर नियंतर से जुड़े केंदर के अद्धादेश का मामला सप्रिम कोट ने गुरू और 20 जुलाई को पांच जजों की संविधान पीट को सौप दिया चीप जिस्टिस ने कहा कि इस बात पर लंबी सुनवाई जरूरी है कि सेवाओं को अधियादेश के जडिये दिल्ली विधानसबा के दायरे से बाहर कर देना सही है या नहीं ये अधियादेश केंदर सरकार ने बीते 19 मई को जारी किया था दिल्ली के LG की ओर से पेस हुए वरिष्ट वकील हरीस सौलवे ने सुनवाई के दौरान कहा कि संसद में बिल पेस हो जाने के बाद अध्द देश के मामले पर विचार की जरूरत ही नहीं रहेगी इस पर CGI ने कहा कि हम तब तक इंतजार नहीं कर सकते दिल्ली सरकार के वकील अविसेग मनु सिंग्वी ने संबिदान पीट में जल्द सुनवाई की मांगी जिस पर चीप जेस्टिस दिवाई चंद चूर ने कहा कि आदेश साम तक अपलोड किया जाएगा उसमें सुनवाई की तारीक भी बताई जाएगी अरविन केदरीवाल के नेत्यत वाली आम आद्मी पर्टी सरकार में नौकल साहों की नियुक्ती और स्थानांतरन से जुड़े इस अध्यादेश का विरोध कर रही है केंदर की ओर से जारी किये गए इस अध्यादेश में केंदर सरकार गुरुवार से सुरू हुए संसत के मौनसुन सतर में इस अध्यादेश को लेकर विधेग भी पेश करने वाली है आम आद्मी पार्टी इस अध्यादेश का पुर्ज और विरोध कर रही है आपके राष्ट सेंहोजग और दिली के सीम अरविन केदरीवाल इस अध्यादेश की खिलाब समर्थन जुटाने के लिए कई विपच्छे निताओं से मुलाकार भी कर चुके हैं सीम अरवीन केदरिवाल ने विपच्चे दलों से संसद में इस अध्यादेश को लेकर पेस किये जाने वले बिल का विरोध करने का आगरे किया है कॉंग्रेस समित कई विपच्चे दलों ने आम आदमी पार्टी को सपोर्ट करने का आसोसन दिया है